पहले आपने ब्लास्ट की आवाज़ सुनी और फिर घड़ी की टिक टिक। जी हाँ, आपके मन में कुछ विचार उठे और बहुतेरे सवाल भी। अहम सवाल उठा होगा कि ये आवाज़ें मैंने इस podcast में क्यों डाली। भाई, दुनिया दो भागों में बटी हुई है, एक हम यानी मैं और दूसरा संपूर्ण दुनिया। आमने सामने हैं, एक दूसरे से सवाल करते हैं, लेकिन हर सवाल का जवाब तुरंत मिल जाए ऐसा संभव है क्या? कुछ लोगों की आदत होती है कि सवाल करते ही उन्हें जवाब की ज़रूरत होती है और जवाब ना मिलने पर वे विचलित हो जाते हैं, क्रोधित हो जाते हैं, अपमानित करने से भी नहीं चूकते। पर कभी आपने सोचा है कि दुनिया को हर सवाल का तुरंत येन केन प्रकारेण जवाब देने से बेहतर है कि वक्त का इंतज़ार कराइए, वक्त का इंतज़ार खुद भी कीजिए। वक्त हर सवाल का जवाब दे देगा। विश्वास कीजिए, वक्त में ही ताकत है, आप में नहीं कि आप हर सवाल का जवाब दे सकें। एक अकबर बीरबल की कहानी याद आ गई, जो कभी सुनी थी, आपने भी सुनी होगी कि एक बार बीरबल से अकबर ने कहा कि अपने पिताजी को लेकर आइए। बीरबल ने कहा, आलम पनाह, पिताजी बहुत सीधे साधे हैं, वे क्या करेंगे, मैं काफ़ी हूँ ना। बीरबल पिता को लाने के लिए इच्छुक ना थे, परंतु दबाव डालने पर उन्होंने सहमति व्यक्त की और अगले दिन पिता के पास जा खड़े हुए। पूरन बीरबल ने अपने पिता को इस बात के बारे में बताया कि भाई आपसे आलम पनाह मिलना चाहते हैं। बीरबल की बात सुनकर पिताजी जरा घबराए, सीधे सरल सज्जन व्यक्ति थे। उन्होंने कहा, जब वे मुझसे कुछ सवाल करेंगे, मैं जवाब न दे सकूँगा, तब क्या होगा?
तब बीरबल ने सलाह दी कि पिताजी, आप खामोश रहिए, किसी सवाल का जवाब देने की ज़रूरत नहीं, जवाब तो वक्त दे देगा, आप देखते बस रहिए। आलमपनाह, ये हैं मेरे पिताजी। नमस्कार नमस्कार पिताजी, आप कैसे हैं? प्रश्न जब अकबर ने किया तो बीरबल के पिता खामोश रहे। क्या मैं बीरबल को उचित सम्मान देने के लायक हूँ? इस सवाल पर भी बीरबल के पिताजी शांत रहे। बहुत सारे सवाल करने के बाद आखिर अकबर झल्ला गए और उन्होंने बीरबल की ओर मुँह घुमाकर कहा, भाई बीरबल, तुम इतने चतुर ज्ञानी और तुम्हारे पिता इतनी मूर्खता कर रहे हैं, कुछ बोल नहीं रहे हैं, मैं तो ऐसे मूर्खों का सामना नहीं कर पाऊँगा। बीरबल ने कहा, हुजूर, इसका जवाब पिताजी ही देंगे। उन्होंने कहा, पर वो तो कोई बात ही नहीं बोल रहे हैं। आलम पनाह, हर बात का जवाब आप चाहते हैं ना? चुप्पी भी इसी का जवाब है। मतलब क्या? मतलब यह कि अगर कोई मूर्ख का सामना करना पड़े तो चुप्पी साध लेना ही श्रेयस होगा। मित्रों, यह कहानी यूँ तो कहानी है, पर ज़िंदगी की हकीकत भी यही है। सवाल जवाब पर केंद्रित अगला podcast सुनना ना भूलिए। प्रस्तुतकर्ता उन्नति तिवारी।